Hindi Sahitya quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरा चैनल पसंद आए तो इसे शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही साथ मेरे अगले वीडियोस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, यहाँ आपके लिए कुछ पंक्तियाँ हैं, तो चलिए ध्यान से सुनिए। बारिश की बूंदें भले ही छोटी हों, बारिश की बूंदें भले ही छोटी हों, पर उनका लगातार बरसना बड़ी नदियों का बहाव बन जाता है। वैसे ही हमारे छोटे छोटे प्रयास भी ज़िंदगी में बड़े बदलाव ला सकते हैं। तो दोस्तों, आप निरंतर प्रयास करते रहिए। प्रयास के लिए कभी भी अवकाश नहीं होना चाहिए। दोस्तों, सफल वही हुए हैं जिन्होंने निरंतर प्रयास किए हैं। तो दोस्तों, अपनी मेहनत में किसी भी प्रकार की कोई कमी ना आने दें। जितनी भी मेहनत कर रहे हैं, जो भी प्रयास कर रहे हैं, आप अपने लिए कर रहे हैं और इसे अपनी पूरी ईमानदारी के साथ करिए। दोस्तों, आपकी मेहनत और आपकी बुद्धि ही आपको समाज में एक प्रतिष्ठित स्थान दिला सकती है। और ध्यान रखिए, विद्या ही सबसे बड़ा हथियार है जिससे आप बड़ी से बड़ी लड़ाइयाँ जीत सकते हैं। तो दोस्तों, अपना समय अपने ऊपर लगाइए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। तो दोस्तों, आज का हमारा विषय है Sagundhara Ki KrishnaBhakti शाखा, पार्ट तेरह ए। तो दोस्तों, हम शुरू करते हैं अपना पहला प्रश्न। सगुण भक्ति आंदोलन की काव्यात्मक अभिव्यक्ति का सर्वप्रथम प्रयास कहाँ हुआ है? तो दोस्तों, कृष्ण भक्ति काव्य में। कृष्ण भक्ति काव्य में सगुण भक्ति आंदोलन की काव्यात्मक अभिव्यक्ति का सर्वप्रथम प्रयास हुआ है। प्रश्न दो, कृष्ण का सर्वप्रथम उल्लेख ऋषि के रूप में किसमें मिलता है? तो दोस्तों, ऋग्वेद के अष्टम मंडल में। ऋग्वेद के अष्टम मंडल में पिचासीवें सूक्त के रचयिता ऋषि के रूप में श्री कृष्ण का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या तीन, महानारायण उपनिषद में महानारायण उपनिषद में विष्णु का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो दोस्तों, वासुदेव। महानारायण उपनिषद में विष्णु का पर्यायवाची शब्द वासुदेव है। प्रश्न चार, वासुदेव का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो दोस्तों, कृष्ण। वासुदेव का पर्यायवाची शब्द कृष्ण है। प्रश्न संख्या पाँच, कृष्ण का देवकी के पुत्र के रूप में वर्णन किसमें मिलता है? तो दोस्तों, छांदोग्य उपनिषद में। छांदोग्य उपनिषद में कृष्ण का देवकी के पुत्र के रूप में वर्णन मिलता है। अगला प्रश्न देखते हैं।
प्रश्न संख्या छः, कृष्ण को किस ऋषि ने शिक्षा दी थी? तो दोस्तों अंगिरस घोर ऋषि ने कृष्ण को शिक्षा दी थी, अंगिरस घोर ऋषि। प्रश्न संख्या सात, प्रश्न संख्या सात है दोस्तों, कृष्ण को विष्णु का अवतार किस रचना में माना गया है? तो दोस्तों महाभारत में, महाभारत में कृष्ण को विष्णु का अवतार माना गया है। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या आठ, कृष्ण को विष्णु के पूर्ण अवतार किस रचना में माना गया है? तो कृष्ण को विष्णु का पूर्ण अवतार भगवत गीता में माना गया है। प्रश्न संख्या नौ, KrishnaBhakti का सर्वप्रथम और सर्वप्रमुख ग्रंथ कौन सा है? तो दोस्तों श्रीमद् भागवत, श्रीमद् भागवत KrishnaBhakti का सर्वप्रथम और सर्वप्रमुख ग्रंथ है। अगला प्रश्न देखते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों प्रश्न नौ का सही उत्तर है श्रीमद् भागवत। प्रश्न संख्या दस, कृष्ण काव्य परंपरा में किसे प्रमुख माना जाना चाहिए? तो दोस्तों नायक नायिका के प्रेम चित्रण में लीला गान की दृष्टि को, नायक नायिका के प्रेम चित्रण में लीला गान की दृष्टि को कृष्ण काव्य परंपरा में प्रमुख माना जाना चाहिए। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह, हिंदी क्षेत्र में सबसे पहले KrishnaBhakti का प्रचार प्रसार किसने किया था? तो दोस्तों स्वामी मध्वाचार्य ने, स्वामी मध्वाचार्य ने हिंदी क्षेत्र में सबसे पहले KrishnaBhakti का प्रचार किया था। प्रश्न संख्या बारह, भगवत पुराण के आधार पर पहला संप्रदाय कौन सा है? तो दोस्तों माधव संप्रदाय, माधव संप्रदाय जिससे स्वामी मध्वाचार्य का संबंध है। ठीक है, भगवत पुराण के आधार पर पहला संप्रदाय है। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या तेरह, माधव संप्रदाय का संबंध किस सिद्धांत से है? तो दोस्तों द्वैतवाद के सिद्धांत से माधव संप्रदाय का संबंध है, द्वैतवाद के सिद्धांत से। प्रश्न संख्या चौदह, माधव संप्रदाय में द्वैतवाद के सिद्धांत के द्वारा किस पर विशेष जोर दिया गया है? माधव संप्रदाय में द्वैतवाद के सिद्धांत के द्वारा किस पर ज्यादा जोर दिया गया है? तो दोस्तों कृष्ण उपासना पर, कृष्ण उपासना पर अधिक या विशेष जोर दिया गया है माधव संप्रदाय में द्वैतवाद के सिद्धांत के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं। तो इस प्रकार प्रश्न चौदह का सही उत्तर है कृष्ण उपासना पर। अगला प्रश्न है पंद्रह, माधव संप्रदाय में द्वैतवाद के सिद्धांत में किसका उल्लेख नहीं है? तो दोस्तों नेगेटिव वाला प्रश्न है, नहीं है पूछा गया है। तो माधव संप्रदाय में द्वैतवाद के सिद्धांत में राधा का उल्लेख नहीं है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं।
प्रश्न संख्या सोलह, पूर्व जन्म में, पूर्व जन्म में कृष्ण की आराधना करने वाली ऐसी एक गोपी का उल्लेख किसमें मिलता है? तो दोस्तों भगवत पुराण में, भगवत पुराण में पूर्व जन्म में कृष्ण की आराधना करने वाली ऐसी एक गोपी का उल्लेख मिलता है। प्रश्न संख्या सत्रह, भगवत पुराण में वर्णित किस शब्द से राधा की उत्पत्ति प्रतीत होती है? तो दोस्तों आराधना शब्द से, आराधना शब्द से राधा की उत्पत्ति भगवत पुराण में प्रतीत होती है। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या अठारह, ध्यान से देखिए, राधा की चर्चा कृष्ण की प्रेयसी के रूप में सबसे पहले किसमें मिलती है? तो दोस्तों गोपाल तापनी उपनिषद में, गोपाल तापनी उपनिषद में राधा की चर्चा कृष्ण की प्रेयसी के रूप में सबसे पहले मिलती है। प्रश्न संख्या उन्नीस, प्रश्न संख्या उन्नीस, विष्णु संप्रदाय और निम्बार्क संप्रदाय, विष्णु संप्रदाय और निम्बार्क संप्रदाय में किसका उल्लेख है? तो दोस्तों राधा का उल्लेख है विष्णु संप्रदाय और निम्बार्क संप्रदाय में। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या बीस, जयदेव की प्रसिद्ध कृति कौन सी है? तो दोस्तों जयदेव की प्रसिद्ध कृति गीत गोविंदम है। गीत गोविंदम याद रखिए, महत्वपूर्ण रचना है दोस्तों, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे देखते हैं प्रश्न संख्या 21। तो दोस्तों प्रश्न 21 देखते हैं, जयदेव ने राधा और कृष्ण के विहार में किसकी रचना की? तो दोस्तों जयदेव ने राधा और कृष्ण के विहार में गीत गोविंदम की रचना की। प्रश्न 22, जयदेव कृत गीत गोविंदम में किस भाषा का प्रयोग हुआ है? तो दोस्तों संस्कृत भाषा का प्रयोग हुआ है जयदेव कृत गीत गोविंदम में। या यूं भी पूछ सकते हैं आपसे, जयदेव कृत गीत गोविंदम किस भाषा में है? तो आप सीधा बताएंगे संस्कृत भाषा में, ठीक है। बात एक ही है, आप चाहे ऐसे प्रश्न पूछ लो चाहे वैसे पूछ लो, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या तेईस, गीत गोविंदम कैसा काव्य है? तो दोस्तों यह एक अमर गीति काव्य है, गीत गोविंदम। प्रश्न संख्या चौबीस, जयदेव की कृति गीत गोविंदम में कौन प्रभावित हुए थे? तो दोस्तों जयदेव की कृति गीत गोविंदम से प्रभावित हुए थे विद्यापति। अगला प्रश्न है पच्चीस, विद्यापति ने गीत गोविंदम को आधार बनाकर किसकी रचना की थी? तो दोस्तों पदावली की रचना की थी। किसने? विद्यापति ने। किसको आधार बनाकर? गीत गोविंदम को, ठीक है। चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर।
प्रश्न संख्या 26, हिंदी क्षेत्र में कृष्णभक्ति का सर्वप्रथम प्रचार करने वाले आचार्य कौन हैं? तो दोस्तों वल्लभाचार्य। वल्लभाचार्य हिंदी क्षेत्र में कृष्णभक्ति का सर्वप्रथम प्रचार करने वाले आचार्य हैं। प्रश्न संख्या 27, ध्यान से देखिए, वल्लभाचार्य ने किसकी उपासना पर बल दिया था? तो दोस्तों कृष्ण की उपासना पर बल दिया था वल्लभाचार्य ने। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 28, ध्यान से देखिए, रुद्र संप्रदाय, रुद्र संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों विष्णु स्वामी ने। प्रश्न संख्या 29, विष्णु स्वामी से प्रभावित होकर किसने राधा की उपासना की थी? तो दोस्तों वल्लभाचार्य ने। प्रश्न संख्या 30, वल्लभाचार्य द्वारा की गई उपासना से कौन प्रभावित हुए? तो दोस्तों सूरदास। सूरदास वल्लभाचार्य द्वारा की गई उपासना से प्रभावित हुए। प्रश्न संख्या 31, वल्लभाचार्य ने ब्रह्म के सगुण रूप को क्या कहा है? तो दोस्तों पारमार्थिक। पारमार्थिक कहा है वल्लभाचार्य ने ब्रह्म के सगुण रूप को। प्रश्न संख्या बाईस, बत्तीस, वल्लभाचार्य ने ब्रह्म के निर्गुण रूप को क्या कहा है? तो दोस्तों अपूर्ण रूप कहा है वल्लभाचार्य ने ब्रह्म के निर्गुण रूप को, अपूर्ण रूप। ठीक है, अगला प्रश्न है 33, वल्लभ संप्रदाय किसके लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों वल्लभ संप्रदाय वार्ता साहित्य के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 34, चौरासी वैष्णवन की वार्ता, चौरासी वैष्णवन की वार्ता का संबंध किस संप्रदाय से है? तो दोस्तों वल्लभ संप्रदाय से है चौरासी वैष्णवों की वार्ता का संबंध। अगला प्रश्न है 35, तत्वद्वीप निबंध, तत्वद्वीप निबंध किसकी रचना है? तो दोस्तों वल्लभाचार्य की रचना है तत्वद्वीप निबंध। अगला प्रश्न है 36, वल्लभाचार्य किसके प्रवर्तक आचार्य थे? तो दोस्तों वल्लभाचार्य पुष्टि मार्ग के, पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक आचार्य थे। प्रश्न संख्या 37, पुष्टि मार्ग का दार्शनिक आधार क्या है? तो दोस्तों शुद्धाद्वैतवाद, शुद्धाद्वैतवाद पुष्टि मार्ग का दार्शनिक आधार है। प्रश्न संख्या 38, पुष्टि मार्ग में पुष्टि का क्या अर्थ है? तो दोस्तों भगवान की कृपा या अनुग्रह, भगवान की कृपा या अनुग्रह पुष्टि मार्ग में पुष्टि का अर्थ है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 39, ध्यान से देखिए, भक्ति साहित्य में पुष्टि शब्द का अर्थ सेवा है, अर्थात पुष्टि से क्या अभिप्राय है? तो दोस्तों भक्ति साहित्य में भगवत अनुग्रह ही पुष्टि है, भक्ति साहित्य में भगवत अनुग्रह ही पुष्टि है। प्रश्न संख्या 40, पुष्टि मार्ग के अनुसार भक्ति का लक्ष्य क्या है? तो दोस्तों भगवत कृपा, भगवत कृपा पुष्टि मार्ग के अनुसार भक्ति का लक्ष्य है।
तो इस प्रकार प्रश्न संख्या चालीस का सही उत्तर है भगवत कृपा। प्रश्न संख्या इकतालीस, वल्लभाचार्य के अनुसार जीव के कितने प्रकार हैं? तो दोस्तों तीन प्रकार हैं वल्लभाचार्य के अनुसार जीव के। प्रश्न संख्या बयालीस, प्रश्न संख्या बयालीस, वल्लभाचार्य के अनुसार जीव के तीन प्रकार कौन से हैं? तो दोस्तों प्रवाह जीव, मर्यादा जीव, पुष्टि जीव। प्रवाह जीव, मर्यादा जीव, पुष्टि जीव। वल्लभाचार्य के अनुसार जीव के ये तीन प्रकार हैं। अगला प्रश्न है तैंतालीस, पुष्टि मार्ग के अनुसार प्रवाह जीव किसमें पड़े रहते हैं? तो दोस्तों सांसारिक प्रवाह में पड़े रहते हैं पुष्टि मार्ग के अनुसार प्रवाह जीव। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या चवालीस, पुष्टि मार्ग के अनुसार मर्यादा जीव किसका पालन करते हैं? तो दोस्तों पुष्टि मार्ग के अनुसार मर्यादा जीव विधि निषेध का पालन करते हैं, विधि निषेध का। प्रश्न संख्या पैंतालीस और दोस्तों पार्ट तेरह ए का अंतिम प्रश्न, पुष्टि मार्ग के अनुसार, पुष्टि मार्ग के अनुसार पुष्टि जीव क्या प्राप्त करते हैं? तो दोस्तों भगवान का अनुग्रह, भगवान का अनुग्रह प्राप्त करते हैं पुष्टि मार्ग के अनुसार पुष्टि जीव। थर्ड टाइम रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको आप अच्छे से याद कर लीजिए। तो हमारा पार्ट तेरह ए यहीं समाप्त होता है। Thanks for watching. तो दोस्तों मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे अगले वीडियोस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।